हे गाइस, यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रत्येक किस्त की मान हमें पता करनी है। तो इसके लिए क्या करना है कि मूलधन लिखना है और यहाँ पे लिखना है किस्त। तो मूलधन जो है 4% हमें दिया गया है, तो 4% की फ्रैक्शन जो होती है, 4% की फ्रैक्शन वो होती है 1/25, यानी कि 25 रुपये उधार लिया होगा तो उसको एक ज़्यादा यानी कि 26 रुपये देना पड़ा होगा। फिर दूसरे वर्ष के लिए क्या करना है, 25 का स्क्वायर कर देना है यानी कि 625 रुपये, और 26 का स्क्वायर कर देना है यानी कि 676 रुपये। अब किस्त जो है बराबर है तो इसको बराबर करने के लिए यहाँ पे 26 से गुणा करना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी 26 से गुणा करना पड़ेगा, तो 25 गुणा 26 जो हो जाएगा 650 रुपये हो जाएगा। तो टोटल मूलधन कितना हो जाएगा 650 और 625, यानी कि इसको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 1275 रुपये। उसी तरीके से यहाँ पे प्रत्येक किस्त जो है 676 रुपये, 676 रुपये। तो मूलधन की वैल्यू हमें दी गई है, तो 1275 रुपये की जो वैल्यू है वो है 2550 रुपया। तो प्रत्येक किस्त की राशि पूछ रहा है, यानी कि प्रत्येक किस्त 676 रुपये की, तो 676 से गुणा कर देंगे इसको। इसको सोल्व करेंगे तो 25 से काटेंगे तो 25 से कम 25, 25 दूना 50, 25 पंजे 125, 25 से कम 25, 51 से कट जाएगा दो बार, 2 से इसको गुणा कर लेंगे तो 6 दूना 12, 7 दूना 14 और 1 15, 6 दूना 12 और 1 13, यानी कि 1352 रुपया जो है उसको प्रत्येक किस्त देनी पड़ेगी।